केंद्रीय मंत्री एवं nagpur लोकसभा सीट से भाजपा के प्रत्याशी नितिन गडकरी ने बुधवार को ताजाबाद दरगाह परिसर में आयोजित सभा में संबोधित करते हुए कहा कि समाज में नेता बहुत हैं, लेकिन दुर्भाग्य यह है कि चुनाव के बाद वह समाज का उद्धार नहीं करते हैं।
गडकरी ने कहा कि मैं नेता नहीं सामाजिक कार्यकर्ता हूं, मुझे सिर्फ नेता न समझे, वोट देंगे तो भी काम करूंगा, नहीं देंगे तो भी काम करूंगा। गडकरी ने कहा कि जो आज मेरा विरोध करे हैं उनके काम भी मैंने किए हैं, लेकिन किसी का नाम नहीं लूंगा क्योंकि मैंने उनका काम किसी राजनीतिक भावना से नहीं किया बल्कि काम को महत्व देकर किया। गडकरी ने कहा कि 1 लाख लोगों को बिहार में काम मिलेगा। nagpur में अनेक खेल के स्टेडियम, उद्यान बनाने का संकल्प है। इस अवसर पर हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट के चेयरमैन प्यारी खान, जयदीप कवाड़े, सुलेखा कुंभारे आदि उपस्थित थे। गडकरी ने मुस्लिम समाज के लोगों को प्रोत्साहित करते हुए कहा कि आपके बच्चे पढ़ेंगे तो समाज बहुत आगे जाएगा। उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले उनके पास अंजुमन हमी इस्लाम संस्था के लोग आए और कहा कि वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से सत्तानवे में आपको जो कॉलेज मिला था उसे आपने हमें दे दिया। उन्होंने बताया कि उस कॉलेज से आज 14,000 मुस्लिम बच्चे इंजीनियर बने हैं और विदेशों में रहकर पैसा कमा रहे हैं। गडकरी ने कहा कि मुझे दुख है कि मैं मुस्लिम समाज को एक ही कॉलेज दे पाया, जबकि समाज को 5 कॉलेज देना चाहिए था। नितिन गडकरी ने कहा कि मैं दिल से चाहता हूं कि जो समाज पिछड़े हैं उनका सामाजिक शैक्षणिक विकास होना चाहिए। ऐसे समाज में कौशल्य विकसित करके भी उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जा सकता है। इस पर भी हम जोर दे रहे हैं। गडकरी ने कहा कि आज 200 मुस्लिम महिलाएं उनकी पहल से मेहंदी का हुनर सीखकर पैसे कमा रही हैं। इस तरह मुस्लिम समाज का सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक विकास करना जरूरी है। गडकरी ने कहा कि नमाज भी पढ़ो और बच्चों को शिक्षा भी दो। उर्दू बहुत अच्छी भाषा है, लेकिन अंग्रेजी भी सीखो। समाज की उन्नति के लिए बच्चों को पढ़ाओ।
कि आज यहाँ आते हुए बाबा ताजुद्दीन बाबा का आशीर्वाद भी मुझे लेने का मौका मिला है। कोड ऑफ कंडक्ट है, मेरे साथ कोई बैच लगा के या दुपट्टा लगा के अंदर जाता है तो कानून के रूप से वो आचार संहिता का भंग है। तो मैं यहीं से ही बाबा जी के चरणों में वंदन करता हूं और वो मुझे और आप सबको अच्छा काम करने के लिए आशीर्वाद दे, ये उनके चरणों में मैं प्रार्थना करता हूं। बहनों और भाइयों, मैं पिछले 10 साल से nagpur का सांसद होने के नाते कार्य कर रहा हूं। इस 10 साल में 1 लाख करोड़ रुपए के काम इस लोकसभा क्षेत्र में करने का मैंने प्रयास किया।
अनेक ब्रिजेस बने, अनेक रोड बने, कंक्रीट के रोड बने, पीने के पानी की व्यवस्था हुई, अच्छे बगीचे बनाने की कोशिश की, म्यूजिकल फाउंटेन बना, पाँच हज़ार प्रधानमंत्री आवास योजना में हमने विशेष रूप से गरीबों को मकान दिए, जिसमें अनेक मुस्लिम भाइयों को भी मकान मिले हैं। मैं आपको इतना ही कहना चाहूँगा कि जो काम मैंने किया है वो मुझे आपको बताने की आवश्यकता नहीं है। आप nagpur के किसी भी कोने में जाइए, आप मोमिनपुरा में जाओगे तो मोमिनपुरा में भी मैं फ्लाईओवर बना रहा हूँ। मोमिनपुरे से डायरेक्ट फ्लाईओवर पर जाकर आप कामठी रोड पर चले जाओगे। हमारे nagpur शहर को डिवाइड किया गया रेलवे लाइन ने, हर जगह पर अंडरपास, ब्रिज पूर्व nagpur, मध्य nagpur और उत्तर nagpur के बीच में अनेक हुए हैं। यह शहर सुंदर हो, स्वच्छ हो और हिंदुस्तान में पर्यावरण के दृष्टि से भी प्रदूषण मुक्त हो, एक कोशिश हमने की। मुझे बहुत खुशी है कि आपके यहाँ से नज़दीक भांडेवाड़ी है, जहाँ कचरा डाला जाता था और कचरे के दुर्गंध के कारण बहुत लोगों को तकलीफ होती थी। हसनबाग तक उसकी बास आती थी, तकरारें होती थी। हमने दो योजनाएं तैयार की कि nagpur शहर का जो कचरा है पहले उठाने के लिए हमको ढाई सौ से पाँच सौ रुपये टन पैसे देने पड़ते थे। अब हमने टेंडर निकाला और नीदरलैंड की एक कंपनी आई है और वो पचास रुपये टन कचरा जो लेगी उसके बदले में रॉयल्टी महानगर पालिका को दे रही है, वो कचरे का पैसा नहीं ले रही। और इस कचरे को सेग्रीगेट करके जो मैं, मैंने मेरे यहाँ भी प्रयोग किया है कि प्लास्टिक से क्रूड पेट्रोल मेरे यहाँ तैयार होता है, कचरे से जो एग्रीगेट है वो रोड में काम में आता है। मैंने इस देश में अगर आप दिल्ली जाओगे तो यू आर टू करके दिल्ली का रिंग रोड है, उसमें चालीस लाख टन दिल्ली का कचरा रोड में डाल दिया। आप अहमदाबाद जाओगे तो अहमदाबाद धोलेरा रोड हाईवे है, उसमें तीस लाख टन कचरा रोड के अंदर डाल दिया है। और विशेष रूप से चंडीगढ़ के तरफ जाओगे तो उस रोड में भी बीस लाख टन कचरा डाला है। मैं अक्सर एक बात कहता हूं कि कचरे में वैल्यू क्रिएट करो। मेरी बात ठीक से समझो, इंसान हो या कचरा हो, दोनों अलग-अलग है, पर अगर इंसान को और कचरे को अच्छी टेक्नोलॉजी मिलेगी और इंसान को अच्छा गुरु मिल जाएगा, अच्छे संस्कार मिल जाएंगे, तो कन्वर्शन वेस्ट टू वेल्थ होता है। अगर कुछ लोग रास्ता भटक रहे हैं तो उसका दोष उनका नहीं है, उनके माता और पिता और गुरु और समाज में कोई अच्छे नेता मिल जाए तो वो अच्छा कर सकते हैं, वो सुधर सकते हैं, जीवन में यशस्वी हो सकते हैं। प्यारे खान जी ऑटो रिक्शा चलाते थे और मेरे बच्चे स्कूल में पहुंचाने के लिए इनका ऑटो रिक्शा आता था। आज कहाँ पहुंचे? इंसान तरक्की कर सकता है, पर इंसान को अपनी तरक्की करने के लिए सही दिशा मिलनी चाहिए और कचरे में वैल्यू क्रिएट होनी चाहिए। तो पहला काम ये हुआ है कि अब कचरे से हम लोग जो एग्रीगेट निकलेगा वो रोड में जाएगा, प्लास्टिक, ग्लास और मेटल जो लोहा है इसका रिसाइकलिंग होगा और उसके बाद में जो ऑर्गेनिक वेस्ट आएगी वो बायोडाइजेस्टर वहाँ बन रहा है और उसमें सीएनजी और एलएनजी तैयार होगा।
नितिन गडकरी ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि ताजबाग में रहने वाले गरीब लोगों को पक्का मकान बना कर देंगे। यहाँ रोजगार के लिए प्रत्येक दुकानदार को जगह उपलब्ध कराएंगे। गडकरी ने कहा कि गरीबों की सेवा के लिए ताजाबाद में हॉस्पिटल खोलेंगे ताकि जरूरतमंदों को स्वास्थ्य सुविधा मिल सके। गडकरी ने कहा कि असहाय लोगों की सेवा ही भगवान अल्लाह की सच्ची सेवा है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।